How to hide apps in Redmi mobile phone. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Redmi या फिर MI के मोबाइल फ़ोन में कोई भी ऐप को हाइड कैसे करे, कोई भी एप्लीकेशन को कैसे छुपाए। दोस्तों अगर आपके पास भी Redmi का मोबाइल फ़ोन है और यहाँ पे हमारे पास Redmi का Y2 है, अगर आपके पास Redmi का कोई भी कंपनी का मोबाइल फ़ोन है तो इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। इस वीडियो में आपको जो भी स्टेप बताने वाला हूँ इसको आप फॉलो करके आसानी से कोई भी एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हैं अपने Redmi phone के अंदर। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों Redmi mobile phone के अंदर कोई भी ऐप को हाइड करना काफ़ी ज़्यादा आसान है। बस आपको वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखना है और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे सिंपली सबसे पहले तो हम अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आ जाएंगे। आपको भी अपने Redmi phone के सेटिंग में आ जाना है। अब यहाँ पे जैसे आप सेटिंग में आ जाते हैं आपको हल्का नीचे के साइड में जाना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ऐप्स नाम का, कुछ इस प्रकार से। सिंपली आपको यहाँ पे ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे आ जाते हैं सबसे लास्ट में आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ऐप लॉक का, इस पर जो है आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद आपको टर्न ऑन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक लॉक बना लेना है। सिंपली हम यहाँ पे कुछ इस प्रकार से एक लॉक बना लेते हैं। दोबारा आपको यहाँ पे बना लेना है और यहाँ पे आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे आ जाते हैं आपको यहाँ पे नोट नो पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे सिंपली आपको नोट नो पर फिर से क्लिक कर देना है। यहाँ पे सभी एप्लीकेशन पे जो भी सेलेक्ट है यहाँ पे सबको आपको हटा देना है और यहाँ पे आपको यूज़ ऐप लॉक पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे आ जाते हैं यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐप लॉक लिखा हुआ है। आपके मोबाइल फ़ोन में हो सकता है यहाँ पे इसके बगल में ऐप हाइड का ऑप्शन आ जाए या फिर यहाँ पे लिखा होगा। अब दोस्तों फिलहाल तो मेरे फ़ोन के अंदर यहाँ पे ऐप हाइड का ऑप्शन नहीं है, आपके फ़ोन में देखने को मिल सकता है। अगर आपके फ़ोन में भी यहाँ पे ऐप हाइड का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है तो इसके लिए हम जो है सेकेंड तरीका का इस्तेमाल करेंगे। सिंपली आपको बैक आना है और यहाँ पे बैक आना है और ऊपर के साइड में जो आपको सर्च वाला बटन देखने को मिलता है, सर्च वाला जो बॉक्स देखने को मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद आपको लिखना है हाइड ऐप। यहाँ पे जैसे आप यहाँ पे हाइड लिखते हैं ना, हाइड लिखते ही यहाँ पे एक ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा हिडन ऐप्स का। सिंपली हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आने के बाद आप देख सकते हैं हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर जितना भी एप्लीकेशन है सभी एप्लीकेशन यहाँ पे शो हो रहा है। हम यहाँ पे फेसबुक और व्हाट्सएप को छुपाना चाहते हैं, सिंपली मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया, फेसबुक और व्हाट्सएप हमारा जो है हाइड हो गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे व्हाट्सएप था वो गायब हो गया और यहाँ पे फेसबुक था वो भी गायब हो गया। अब आपको अगर हिडन ऐप्स को खोलना है, देखना है तो सिंपली आपको कुछ इस प्रकार से करना है, हाइड ऐप यहाँ पे खुल जाएगा और यहाँ पे क्लिक करके जो है आप फिर से कोई और एप्लीकेशन को छुपा सकते हैं। लेकिन अगर आपको इन सभी सेटिंग को बंद करना है और हाइड ऐप को हटाना है तो वो भी बड़ी आसानी से आप कर सकते हैं। यहाँ पे सिंपली आपको ऐप के बगल वाले बटन पर क्लिक करना है और यहाँ से आपका हिडन ऐप जो है वो गायब भी हो जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से जो है आप हाइड ऐप कर सकते हैं और ऐप हाइड से छुपा भी सकते हैं। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं फिर से हमारा व्हाट्सअप और फेसबुक आ गया। वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।